नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शेषमणि पांडे और आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Paramed topic पे, जहां पर आपको मिलती है मेडिसिन एंड हेल्थ से रिलेटेड इंफॉर्मेशन। इस वीडियो में आज हम खास बात करेंगे त्वचा से संबंधित एक बीमारी जिसे हम ichthyosis के बारे में जानते हैं। इस बीमारी में जो स्किन होती है वो scaly यानी कि पपड़ी नुमा या खुरदुरी हो जाती है, जिसमें कि खुजली होती है और कई बार स्किन झड़ती है। तो काफ़ी एम्बेरसिंग ये कंडीशन होती है जिसमें कि पेशेंट को काफ़ी डिप्रेशन होता है। तो हम जानेंगे ये बीमारी के कंप्लीट सिम्टम्स क्या हैं, क्या-क्या लक्षण होते हैं और ये बीमारी का कारण क्या है, इससे रिलेटेड इलाज क्या है, इसके रिस्क को यानी कि प्रिवेंटिव अप्रोच क्या है। तो ये सब कुछ हम इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और वीडियो के लास्ट में हम जानेंगे इसका आयुर्वेदिक पॉइंट ऑफ व्यू से क्या ट्रीटमेंट है, क्या इसका कॉज है और उसमें क्या ट्रीटमेंट दिया जाता है जिससे कि कम्प्लीटली क्योर किया जा सके। तो वीडियो पूरा ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या पहली बार मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकॉन दबा दें। तो चलिए अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो ichthyosis की जो स्किन डिसीज़ है इसमें स्किन डिहाइड्रेटेड हो जाती है, स्किन में scaly लेयर बन जाती है यानी कि स्किन मोटी हो जाती है, खुजली होती है और स्किन झड़ने लगती है और स्किन रेड कलर की भी हो जाती है। तो ये कई कारणों से होता है और इसके कई टाइप हैं। हालांकि इसकी 20 से भी ज़्यादा टाइप हैं, लेकिन जो मोस्ट कॉमनली जो जिसके बारे में डिस्कशन ज़्यादा किया जाता है, जो मोस्ट कॉमनली ऑब्जर्व किया जाता है वो है ichthyosis vulgaris. इसके और इसके अलावा फोर टाइप्स के जो मोस्ट कॉमन ichthyosis हैं वो हैं ichthyosis vulgaris, X linked ichthyosis, lamellar ichthyosis और एपिडर्मोलाइटिक हाइपरकेराटोसिस, जिनमें कि हम बात करेंगे ichthyosis vulgaris के बारे में। हमारी स्किन का एक नेचुरल प्रोसेस होता है जिसमें कि हमारी जो स्किन की सेल्स होती हैं वो अपना लाइफ स्पैन पूरा करने के बाद डेड हो जाती हैं और वो डेड स्किन की सेल्स हमारी आउटर मोस्ट लेयर में जाके इकट्ठा होती हैं, जिन्हें न्यू स्किन सेल्स के द्वारा रिप्लेस कर दिया जाता है। और ये नेचुरल प्रोसेस जिसे हम अपनी आंखों से नहीं देख पाते, लेकिन ये लगातार निरंतर हमारे जीवन काल में चलती रहती हैं। इसी कारण से हमारी स्किन रिंकल फ्री, मॉइस्चराइज्ड और सॉफ्ट दिखती है। लेकिन जब हमारी न्यू स्किन सेल्स जो है तो आउटर लेयर में नहीं आ पाती हैं और जो डेड स्किन सेल्स हैं वही इकट्ठा होने लगती हैं, तो उस कारण से स्किन में scaly लेयर बनने लगती है, यानी कि स्किन थिक हो जाती है और ये डेड स्किन सेल्स रूपी जो कचरा है वो इकट्ठा होने की वजह से ईचिंग होती है। तो इसके जो दो मेन सिम्टम्स हैं वो होती है स्किन का झड़ना यानी कि dry skin हो जाना और साथ में खुजली पैदा होना।
अब ये कारण क्यों होता है, इसके बहुत सारे कारण होते हैं। तो जो बेसिक जो कारण है, इसका जो बेसिक कॉज है वो ये क्या होता है कि ये जो लेयर बन जाती है इसके कारण से जो हमारी स्वेट ग्लैंड्स हैं वो भी ब्लॉक हो जाती हैं और वो ब्लॉक होने की वजह से डिहाइड्रेशन स्टार्ट होता है और जिसकी वजह से क्या होता है कि ऑयलिंग भी कम हो जाती है स्किन के सेल्स में। दोनों फैक्टर्स जब काम करते हैं तो स्किन में ऑयल कम और हाइड्रेशन की प्रॉब्लम आ जाना, इस कारण से ईचिंग और scaly skin का बनना हो जाता है। ये स्किन मछली के समान स्किन की तरह दिखने लगती है, जो कि इसका देखा जाए तो हाथ पैरों में ज़्यादातर देखी जाती है। इसके अलावा ये हमारे चेस्ट एरिया, छाती में, पेट में भी कभी-कभी देखने को मिल सकती है। ये स्किन की बीमारी केवल स्किन को ही अफेक्ट करती है, दूसरे कुछ कॉम्प्लिकेशंस कॉम्प्लिकेशन ऑर्गन्स में नहीं होते हैं, बहुत ही रेयर केस में देखे जाते हैं। तो ये स्किन की बीमारी केवल स्किन से ही परेशान लोग होते हैं इसमें और ज़्यादातर ये जो इसके जो सिम्टम्स होते हैं वो विंटर्स में ज़्यादा अफेक्ट होते हैं और जो समर का सीज़न होता है, स्पेशली गर्मी गर्मी या बरसात का सीज़न जो होता है, उस दौरान इसके जो सिम्टम्स हैं या तो रिड्यूस हो जाते हैं या कई बार गायब हो जाते हैं। तो इसके जो ज़्यादातर सिम्टम्स से, से सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, चैलेंजिंग जो फेज़ होती है वो होती है विंटर का सीज़न। अब हम बात करते हैं इसके मुख्य कारण की। इस बीमारी का जो मुख्य कारण है वो है जेनेटिक। जेनेटिक मतलब होता है अनुवांशिक, यानी कि माता पिता या फिर माता या पिता दोनों में से किसी को एक को है तो संतान में या फिर मैटरनल या पैटर्नल पक्ष में किसी को भी अगर रहा हो तो भी जेनेटिक्स के अनुसार ये जीन में म्यूटेशन होने की वजह से ये बीमारी या तो जन्म के समय स्टार्ट हो सकती है या फिर आफ्टर बर्थ ये कुछ सालों बाद ये डेवलप हो जाती है। ये बीमारी कई बार जब बच्चा माँ के पेट में होता है, यानी कि आफ्टर बर्थ, बिफोर बर्थ, यानी कि डिलीवरी टाइम में ही ये इसके सिम्टम्स आना स्टार्ट हो जाते हैं, यानी कि जन्मजात हो सकती है या फिर कई बार जन्म लेने के बाद एक साल से लेकर पाँच साल के बीच में भी ये डेवलप हो सकते हैं और कई बार एक्वायर्ड फेज में, यानी कि ये बाद में चाइल्डहुड या एडल्ट एज में भी ये देखने को मिलते हैं। तो इसके दूसरे फैक्टर्स भी कई बार काम करते हैं, जिसमें कि कुछ बीमारियां हैं जैसे कि क्रॉनिक डिसीज़ हैं, जैसे कि एचआईवी है, कैंसर है या थायराइड की प्रॉब्लम है या स्किन से रिलेटेड दूसरे कॉम्प्लिकेशन है जैसे कि सोराइसिस, एक्जिमा है, एटोपिक डर्मेटाइटिस है, ये भी ट्रिगर कर सकते हैं। कुछ medications हैं जैसे कि विटामिन ए से रिलेटेड जो डेरिवेटिव्स होते हैं जैसे कि आइसोट्रेटिनोइन है, रेटिनोइड है या इस तरह की जो सप्लीमेंट्स हैं, एंटी कोलेस्ट्रॉल यानी कि कोलेस्ट्रॉल को कम करने वाली दवाइयाँ होती हैं, कई बार ब्लड प्रेशर को कम करने वाली दवाइयाँ जैसे कि डायूरेटिक्स है, इनके कारण भी हाइड्रेशन अफेक्ट होता है और ये ट्रिगर कर सकता है। और इसका जो मेन कारण ज़्यादातर देखा जाता है वो है जेनेटिक म्यूटेशन। तो ये जेनेटिक म्यूटेशन हमारे जो क्रोमोसोम्स नंबर 21 में देखा जाता है, इसकी वजह से ये जेनेटिक म्यूटेशन होने की वजह से क्या होता है कि हमारे एक स्किन की जो सेल्स में जो बनाने के जो फॉर्मेशन का जो प्रोसेस है उसमें एक प्रोटीन, विशेष प्रोटीन पाया जाता है जिसे हम फिलेग्रीन कहते हैं, ये उसको अफेक्ट करता है। यानी ये फिलेग्रीन ही जो है हमारी स्किन के आउटर मोस्ट लेयर को बनाता है और बहुत सारे स्किन से रिलेटेड फंक्शंस को ये परफॉर्म करता है, यानी कि रिस्पॉन्सिबल होता है। तो हम जान लेते हैं कि ये फिलेग्रीन का रोल क्या होता है हमारी बॉडी में। कुछ इसके महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में हम जानते हैं। फिलेग्रीन की खोज बेवर्ली ए डेल ने सन 1977 में की थी और प्रोफेसर एरविन मैकलीन ने 2006 में स्किन बैरियर के रूप में इसकी जो महत्वपूर्ण भूमिका होती है उसके बारे में थ्योरी डिस्क्राइब की थी फिलेग्रीन के बारे में। पाया गया कि फिलेग्रीन के सही ढंग से काम न करने के कारण लगभग 50% जो एक्जिमा के पेशेंट हैं वो भी सफ़र करते हैं, यानी कि ये 50 से 50% के लगभग जो मरीजों में एक्जिमा होता है वो लगभग फिलेग्रीन के काम ना करने की वजह से होता है। तो ये फिलेग्रीन का रोल क्या होता है हमारे स्किन से रिलेटेड? तो ये फिलेग्रीन क्या करता है कि हमारी स्किन की आउटर मोस्ट लेयर में ये जो स्पेशल प्रोटीन्स होते हैं उनको एक साथ लाकर स्किन को स्ट्रक्चर देता है, यानी कि एक फ्लैट और मजबूत स्किन का स्ट्रक्चर बनाने में ये हेल्प करता है। ये फिलेग्रीन स्किन के नेचुरली मॉइस्चराइजिंग जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनका प्रोडक्शन करता है, जिसकी वजह से स्किन नेचुरली मॉइस्चराइज होती रहती है। और ये फिलेग्रीन हमारी स्किन का जो एसिडिक नॉर्मल पीएच होता है उसको ये बैलेंस बना के रखे रहती है। तो ये बहुत ही काम की चीज़ होती है फिलेग्रीन, और स्किन से रिलेटेड काफ़ी डिसऑर्डर्स इससे एसोसिएटेड होते हैं। तो ये फिलेग्रीन की कमी होना ही इस बीमारी का जो मुख्य कारण होता है। फिलेग्रीन की जब कमी हो जाती है यानी कि इसका फंक्शंस वीक पड़ जाता है, तो उसकी वजह से क्या होती है, स्किन में जो है तो ऑयल कहना चाहिए कि कम होने लगता है, साथ में हाइड्रेशन खत्म होने लगता है। तो उसकी वजह से स्किन पपड़ीदार हो जाती है, स्किन फटती है, ब्रेक हो जाती है, फ्लैक्स बनते हैं, ब्रेक होती है स्किन और साथ में खुजली होती है। और ये समस्या सबसे ज़्यादा जैसा कि हमने डिस्कस किया कि विंटर्स में ज़्यादा देखने को मिलती है और इसकी सिवियरिटी बढ़ने पर ये स्किन के जो क्रैक्स हैं वो काफ़ी बड़े और मोटे हो जाते हैं और स्किन झड़ने भी लगती है और कई बार ये काफ़ी पेनफुल कंडीशन भी बन जाती है। तो मॉडर्न साइंस के हिसाब से इस बीमारी का कंप्लीट क्योर नहीं है और इस बीमारी को कंट्रोल करने के लिए या इसके प्रिवेंशन के लिए कुछ खास उपाय दिए जाते हैं, जिसमें कि जो ये फिलेग्रीन को जो लेवल कम है उसको बढ़ाने वाले कुछ सप्लीमेंट्स दिए जाते हैं, जैसे कि एल हिस्टेडीन है या फिर कुछ फाइटोसेरामाइड्स होते हैं जो कि स्किन के हाइड्रेशन और अपीयरेंस को इम्प्रूव करते हैं, जैसे कि लाइपोवीट है। इसके अलावा मिथॉक्सी मिथाइल पीपीडी होता है। तो ये कुछ सप्लीमेंट्स होते हैं जिनके माध्यम से ये फिनाग्रीन के लेवल को बढ़ाया जा सकता है। और इसके अलावा जो ट्रीटमेंट के तौर पर दिया जाता है वो दो ही चीज़ें होती हैं, या तो आप ईचिंग को कंट्रोल करें और साथ में स्किन को मॉइस्चराइज करें। तो इसका जो मेन मकसद होता है कि स्किन को ज़्यादा से ज़्यादा मॉइस्चराइज करें और हाइड्रेटेड रखें। तो जिसके लिए कुछ टिप्स होती हैं कि मॉइस्चराइज़र का आप यूज़ करें, स्पेशली लेनोलिन हाई फैट वाले जो मॉइस्चराइज़र होते हैं उनको उपयोग करें। दूसरा, हाइड्रेटेड रखने के लिए स्किन को अंदर से और बाहर दोनों तरफ से हाइड्रेटेड रखने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं, ऐसे फ्रूट्स लें जो ज़्यादा रसदार होते हैं, जैसे कि वाटरमेलन है और कुकुम्बर है, इनको आप खा भी सकते हैं और लगा भी सकते हैं। स्किन को मॉइस्चराइज या हाइड्रेटेड रखने के लिए एलोवेरा जेल का उपयोग किया जा सकता है। मॉइस्चराइजर को दिन में कई बार यूज़ किया जा सकता है और कोशिश ये करें कि हार्ड सोप का उपयोग ना करें, बार बार ज़्यादा देर तक नहाएं ना और ज़्यादा गर्म पानी से न नहाएं या ज़्यादा ठंडे पानी से नहाएं। इन चीज़ को, इन कुछ बातों का ध्यान इसमें रखना पड़ता है और सबसे ज़्यादा जो जोर दिया जाता है वो है हाइड्रेशन एंड मॉइस्चराइजर पर। अब दूसरा एक चैलेंज आता है कि स्किन जो झड़ती है, यानी कि स्किन की जो निकलती है, उस स्किन को निकालते समय कभी भी बहुत ज़ोर से रब करके उसे नहीं निकालना चाहिए। हमेशा उसे निकालने के लिए बहुत जेंटली रब करके निकालना चाहिए। हो सके तो आप बेसन का उपयोग कर सकते हैं, जिसमें कि आप कई चीज़ें मिला भी सकते हैं, जैसे कि बेसन के साथ है विटामिन ई ऑयल यूज़ कर सकते हैं या दूसरे अदर ऑप्शन है जैसे कि ग्लिसरीन है, हनी है, इन सब चीज़ों को उपयोग करके आप इसे बहुत जेंटली रिमूव कर सकते हैं। तो ये थी जानकारी एज पर मॉडर्न साइंस की ये ichthyosis क्या होता है और इसे कैसे बचा जा सकता है। और as per Ayurveda point of view से इसमें क्या इलाज है, इसके बारे में हम जान लेते हैं। तो आयुर्वेद के हिसाब से ichthyosis से एक तरह की बीमारी है जिसमें कि वात और कफ का प्रकोप बढ़ने की वजह से ये देखा जाता है। Ichthyosis का जो है तो काफ़ी अच्छे से डिस्क्राइब किया गया है आयुर्वेद में भी। इसे कहा गया है एक कुष्ठ, यानी कि मछली के समान स्किन हो जाना, यानी कि फिश लाइक स्किन। तो उसका जो मुख्य कारण है वो है वात और कफ का दोष का बढ़ना, यानी कि वात और कफ के प्रकोप का बढ़ना। तो आयुर्वेद के हिसाब से वात वात दोष का जो स्थान होता है वो होता है हमारी बड़ी आंत, यानी कि लार्ज इंटेस्टीन। वहीं से अगर ये लार्ज इंटेस्टीन के फंक्शंस अगर अफेक्ट होते हैं तो उसकी वजह से वात के प्रकोप बढ़ता है और एलर्जी के रिस्पॉन्स बढ़ने के, यानी कि शीत पित्त बढ़ने की वजह से जो है तो ये कफ का प्रकोप बढ़ता है, जिसकी वजह से एलर्जी बढ़ती है या यूं कहें कि खुजली बढ़ती है। तो ये दोनों जो कारण होते हैं वात और कफ के प्रकोप बढ़ने की वजह से ये ichthyosis की बीमारी होती है। तो वात के प्रकोप को कम करने के लिए आयुर्वेद जो रिकमेंड करता है उसे कहते हैं ऑलेशन थेरेपी, यानी कि स्नेहन। यानी कि एक तरह से देखा जाए तो हमारी बॉडी को अंदर से मॉइस्चराइज करना, यानी कि चिकनाहट देना, जिसे हम स्नेहपान भी कहते हैं। आयुर्वेद के हिसाब से स्नेह चार प्रकार के होते हैं, जिसमें कि तैला, वसा, मज्जा और घृत। ये चार प्रकार के जो स्नेह होते हैं शरीर को अंदर से ओलिएट या हाइड्रेटेड रखते हैं, जिसमें कि सबसे बेस्ट जो होता है वो होता है घी, यानी कि घृत। उसके बाद आता है तेल, उसके बाद वसा और मज्जा आती है। तो आयुर्वेद में जो स्नेहक औषधि है वो घृत यानी कि घी के फॉर्म को या फिर इसके दूसरे फॉर्म, जो लोग घी लेना पसंद नहीं करते हैं तो इसके लिए कैप्सूल के फॉर्म में भी जो औषधि आती है तो उस औषधि को कहते हैं पंचतिक्त घृत। तो इस पंचतिक्त घृत में करीब फाइव बिटर हर्ब्स का कॉम्बिनेशन होता है, जिसमें कि वसा, गुडुची, पतोल, कंटकारी और निम्ब होते हैं और साथ में इसमें गाय का घी यानी कि काऊ घी और त्रिफला भी ऐड किया जाता है। तो इस बीमारी से संबंधित जो पंचतिक्त का जो रेफरेंस है वो रत्न भैषज रत्नावली के 114 117 में इसका दिया गया है। और वात के प्रकोप को और अच्छे से दूर करने के लिए एक और प्रक्रिया अपनाई जाती है जिसे बस्ती यानी कि एनीमा कहा जाता है, यानी कि आंतों की पूरी तरह से शुद्धिकरण कर देने से, जिसमें कि कई मेडिकेटेड ऑयल या मेडिकेटेड घी टाइप के कुछ इसमें प्रिपरेशन दिए जाते हैं जो कि अंदर से इंटेस्टीन को अंदर ले, लेवल से ये चिकनाई देते हैं और एक तरह से मॉइस्चराइजेशन करते हैं और ये कंप्लीट क्योर होने का दावा किया जाता है। बात करते हैं हम पंचतिक्त घृत, जो कि घृत घृत यानी घी या कैप्सूल के फॉर्म में आती है, तो इसका डोज कितना होता है, तो इसे मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक लिया जाता है जो कि 10 से 20 ग्राम होता है, जिसे आप घी के रूप में या फिर कैप्सूल के फॉर्म में ले सकते हैं, जो कि आपको अंदर से ओलिएट करेगा या अंदर से चिकनाई पैदा करेगा, जिसकी वजह से आपका अच्छे से मॉइस्चराइजेशन होगा, अंदर से भी और बाहर से भी उसका असर दिखेगा और साथ में हाइड्रेशन लेवल आपका मेंटेन होगा। ये थी सारी जानकारी जिसमें कि हमने देखा कि ichthyosis vulgaris क्या होता है, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं और इससे इसके प्रिवेंटिव अप्रोच क्या है और आयुर्वेद के हिसाब से इसमें ट्रीटमेंट क्या होता है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा और ऐसे ही मेडिसिन एंड हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन दबा दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.